हेलो एव्रिवन आप लोग कैसे ही उम्मीद करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे और आज एक बार फिर मैं आपके सामने पराथे की रेस्पी लेकिया हूँ जैसे कि आप देख सकते हैं यह हमारा है पत्ता गोवी और आज हम पत्ते गोवी का पराथा बनाएंगे ब तो यह देखिए मैंने कढ़ाई चड़ाई हुई है और इसमें हम चार से छे दाने जीरे के डालेंगे और आप देख सकते हैं जीरे हमारे चिटक गया है अब हम इसमें यह अद्राक और लस्टन का पेस्ट डालेंगे करेंगे तो यह सब्दों कि अध्री में सकते हैं कि अध्री अध्राई शुचा सब्सक्राइब करेंगे तो लुए मैं को महीं करके बार लोगए आप देख सकते हैं कि यह लाइट ब्राउनी हुआ है अब हम इसमें मिल्ची आइज कर देंगे अब हम इसमें डालने वाली है यह मसाली मेरा इसमें मसाला मैंने डाली है आप कमेंट बॉक्स में में मेंशन करेंगे तो मैं इसकी रेस्पी जबूर डालूंगी और यह देखिए इसकों को गयर फ्लेम शिरो कर देनी है और एक सेकंड तक एक से दो सेकंड तक गूल अब हम इसमें यह तेमाइटो डालेंगे इसकी लिए मसाले को दो से तीन मिनाट पका लिए दो इसमें और यह हमारा फिटा हूँ धनिया खडी धनिया वह प्रहुंगी तो मैंने इसको रोस्ट करके धनिया जीरा और इसमें हम आइड का दूँगा अब और गाइज यह हमारा सीक्रेट हम इसमें मक्तर बटर एड करने हैं तो देख सकते आप वन स्पून बटर रहे हैं इस तरह से आपने नहीं देखा होगा किसी फीलिंग में बटर एड करते हूं बट मैं आपको सच्छी में बता रही हूं बहुत ही डिलेशिस बनेगी है इसमें पत्ता गोभी आपको तेज रखनी है इसको तेज फ्लेम पे भूनना है आप जानते ही पत्ता गोभी में कितना पानी रिलीज होता है तो बस हमको इसको तेज करके वह जो पानी समें से निकलेगा वह हमको जलाना आप देख सकते हैं में हमाने या फीलिंस टाप्ट हो गई है और सारी पिचक गई है और इसमें में इंग्रीडियंस या शंद्वाँ ही नहीं नहीं गया ये आ ये वह है जिसके बिना सारी रेस्पी विकार है आट सोल नमंने अइस भी हम्स Hein अगर हम इसमें नमक एड़ कर देंगे तो यह पानी दिलीफ करेगा काफी ज्यादा मात्रा में इसके कारण हम इसको फिल नहीं कर सकते हैं अच्छे से यह हमारी प्लेन रूटी है बट हम बनाने जा रहे हैं कुछ डिफ्रेंट तो मैं इसमें इस तरह से फीलिंग करूंगी कि इस टफिंग इस तरह से हम इसमें करेंगे यह देखिए मैं इसको लोई बना के नहीं कर रही हूं तो यह देखिए मैंने हाँ तरफ इसको इक्वेल कर लिया है और अब हम इसको इस रोटी से कवर कर देंगे यह प्रेस कर दीजे थोड़ा थोड़ा और यह गया तभी पर इस तरह का पराथा आपने कभी भी नहीं देखा होगा इस स्टैंड में बनते हुए जो कि मैंने लोई में इसको फिलिंग नहीं करी है मैंने डवल रोटी की है और यह बहुती पतली रोटी हैं मैंने बोली है और यह दिखे इस साइड से मैंने पलड दिया है फ्लेम मैंने थोड़ी सिलो कर दी है और एक सीगरेट को गाईस मैंने आपको बताया था अब एक और सीगरेट बन लगता तारी हूं मैं इसको मख्षन से इसको बटर से कुगेज और आप इसको अच्सी तरह से इसी ही और ये हमारा परठा लेड़ी आप इस तरह से बनाएए ये मैंने मैंचूरियन ले लिया है और ये थोड़ी से प्याज है और ये आलो का भरता है मारा और मेरी वीडियो आपको पसंद आईए तो प्लीस लाइक सब्सक्राइब करना मत भूलेगा थैंक यू वाच मै वीडियो बाई बाई